गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हो आप सब? होप सो सब अच्छे होंगे। 10 जनवरी 2018 के हमारी करंट अफेयर एक्सप्रेस में आप सबका स्वागत है और आज हम देखेंगे 10 जनवरी की कौन कौन से करंट अफेयर हमारे पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंट हो सकते हैं। सबसे पहली जो न्यूज़ है वो क्या है? खेलो इंडिया प्रोग्राम से संबंधित ये पहली न्यूज़ है। खेलो इंडिया प्रोग्राम से संबंधित पहली न्यूज़ है। पहली बात तो ये खेलो इंडिया जो यूथ गेम्स हैं उसका दूसरे संस्करण का आयोजन हो रहा है। कहाँ पर आयोजित किए जा रहे हैं? महाराष्ट्र के पुणे में आयोजित किए जा रहे हैं। तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स के दूसरे संस्करण कहाँ आयोजित किए जा रहे हैं? पुणे में आयोजित किए जा रहे हैं। इन आयोजन के जो थीम है that is very important. Theme क्या है? पाँच मिनट और। That is very important theme कि फाइव मिनट्स मोर, पाँच मिनट और। तो पाँच मिनट और थीम है किसकी? जो दूसरे खेलो इंडिया यूथ गेम्स है उसकी थीम है। ये कितने दिन चलेगा? बारह दिवसीय खेल महोत्सव है। इसके अंदर कितने खेल शामिल किए गए? अट्ठारह खेल शामिल किए गए। छः हज़ार खिलाड़ी इसके अंदर भाग लेंगे। दो वर्गों में खिलाड़ी इसके अंदर भाग लेंगे, अंडर सत्रह और अंडर इक्कीस। ठीक है। इनॉग्रेशन महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री और ये हमारे जो खेल मंत्री है राज्यवर्धन सिंह राठौड़ जी ने इनका इनॉग्रेशन किया। तो अपने लिए थीम इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. पाँच मिनट और थीम है किसकी? खेलो इंडिया प्रोग्राम की। अगली जो न्यूज़ है वो क्या है कि जनरली क्या है कि नौ जनवरी को आयोजित किया जाता है प्रवासी भारतीय दिवस, लेकिन जो पंद्रहवां प्रवासी प्रवासी भारतीय दिवस है उसका आयोजन 21 से 23 जनवरी के बीच में होगा। 21 से 23 जनवरी पहली बार होगा, वरना तो ये प्रवासी भारतीय दिवस हर बार 9 जनवरी को मनाया जाता है क्योंकि इसी दिन गांधी जी अफ्रीका से लौट करके इंडिया आए थे। लेकिन इस बार इसका शेड्यूल चेंज कर दिया गया, इक्कीस से तेईस जनवरी किया गया और इसकी थीम हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो इस बार के जो थीम है वो नव भारत निर्माण में भारतीय डायस्पोरा की भूमिका, नव भारत निर्माण में भारतीय डायस्पोरा की भूमिका, नव भारत निर्माण में भारतीय डायस्पोरा की भूमिका, नव भारत निर्माण में भारतीय डायस्पोरा की भूमिका थीम है किसकी? जो पंद्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन है उसकी थीम है। और ये इसका आयोजन कहाँ पर होगा? उत्तर प्रदेश में इसका वाराणसी, उत्तर प्रदेश के वाराणसी में इसका आयोजन होगा। तो ये अपने को ध्यान रखना है कि पंद्रहवां प्रवासी भारतीय सम्मेलन आयोजन कहाँ पर? वाराणसी में। और इसकी थीम क्या है? नव भारत निर्माण में भारतीय डायस्पोरा की भूमिका। और इसके मुख्य अतिथि वेरी इंपॉर्टेंट, मुख्य अतिथि इसके कौन रहेंगे? मॉरिशस के प्रधानमंत्री प्रवीण कुमार जगन्नाथ। मॉरिशस के प्रधानमंत्री प्रवीण कुमार जगन्नाथ इसके मुख्य अतिथि होंगे। और इसके अलावा इसके साथ साथ ही प्रवासी भारतीय दिवस के साथ साथ ही युवा प्रवासी भारतीय दिवस और राज्य प्रवासी भारतीय दिवस का भी आयोजन किया जाएगा। तो प्रवीण जगन्नाथ इसके मुख्य अतिथि होंगे। भारतीय निर्माण में भारतीय डायस्पोरा की भूमिका इसकी मुख्य थीम है। अगली जो न्यूज़ है आज है दस जनवरी, तो दस जनवरी को मनाया जाता है विश्व हिंदी दिवस। विश्व हिंदी दिवस के बारे में कुछ फैक्ट्स अपने को कवर करने चाहिए। विश्व हिंदी दिवस, पहला विश्व हिंदी दिवस उन्नीस सौ पचहत्तर में मनाया गया था और नागपुर में। लेकिन जब रिसेंटली विश्व हिंदी दिवस की शुरुआत औपचारिक रूप से दो हज़ार छह में हमारे जो प्रधानमंत्री थे डॉक्टर मनमोहन सिंह जी ने इसकी शुरुआत की थी। और इसको मुख्य मकसद क्या है कि प्रचार प्रसार और अंतर्राष्ट्रीय भाषा के तौर पर इसकी पहचान, हिंदी को पहचान दिलाना। हिंदी विश्व में पाँचवीं नंबर की सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली भाषा है।
और भारतीय हिंदी दिवस मनाया जाता है चौदह सितंबर को। भारतीय हिंदी दिवस चौदह सितंबर को क्यों मनाया जाता है? क्योंकि चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को जो भारत की संविधान सभा थी, उसने हिंदी को राजभाषा का दर्जा दिया था चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। तो चौदह सितंबर को भारतीय हिंदी दिवस और विश्व हिंदी दिवस पहुँचे तो दस जनवरी को मनाया जाता है और हिंदी विश्व में पाँचवीं सबसे ज़्यादा बोलने जाने वाली भाषा है। इसके अलावा लोकसभा के अंदर डीएनए टेक्नोलॉजी बिल पास हो गया। डीएनए टेक्नोलॉजी बिल के बारे में कुछ फैक्ट्स अपने को पता होने चाहिए कि भाई इस बिल के अंदर प्रावधान किए गए हैं कि जो अपराधी हैं, हार्डकोर अपराधी है, जिनकी फांसी की सज़ा मिली या सात साल से ज़्यादा की सज़ा जिसको मिली है, उसके डीएनए का तो बिना परमिशन के ही एजेंसी जो उसका डीएनए का सैंपल ले सकती है। लेकिन सात साल से कम यदि किसी की सज़ा है तो उसकी परमिशन के बाद ही उसके डीएनए का सैंपल लिया जाएगा और उसको डीएनए बैंक के अंदर स्टोर किया जाएगा। डीएनए बैंक कहाँ पर बनाया जाएगा? डीएनए डाटा बैंक हर स्टेट के अंदर एक डीएनए डाटा बैंक की स्थापना की जाएगी। हर स्टेट के अंदर एक डीएनए डाटा बैंक, एक या एक से अधिक राज्यों के लिए भी एक डीएनए डाटा बैंक हो सकता है और साथ में एक राष्ट्रीय डीएनए डाटा बैंक की भी स्थापना की जाएगी। इस डीएनए डाटा बैंक के अंदर अपराधियों, संदिग्धों, विचाराधीन कैदियों, लापता बच्चों और आपदा आपदा पीड़ितों के आपदा पीड़ितों का डीएनए स्टोर किया जाएगा। तो डीएनए टेक्नोलॉजी विधेयक और उसके बारे में कुछ फैक्ट्स अपने को पता होना चाहिए कि हर स्टेट के लिए एक से ज़्यादा स्टेट के लिए भी एक डीएनए डेटा बैंक की स्थापना की जाएगी। इसके अंदर काफ़ी प्रावधान किए गए, सजा के भी प्रावधान इसके अंदर किए गए हैं। साथ में ये कैदियों के बारे में सात साल वाला नियम हमें पता होना चाहिए। अगली जो इसके अलावा इसके अंदर डीएनए रेगुलेटरी बोर्ड की स्थापना का भी प्रावधान है कि अगर मान लो कुछ इसके मिसयूज होता है तो डीएनए रेगुलेटरी बोर्ड इसमें इशू को देखेगा। अगली जो न्यूज़ है वो है दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि जल चर्चा। नाम से पता चल रहा है कि भाई ये कोई डिस्कशन होगा, but that is not discussion. जल चर्चा क्या है? जल चर्चा केंद्रीय जल संसाधन नदी विकास और गंगा कायाकल्प मंत्री, केंद्रीय जल संसाधन नदी विकास और गंगा कायाकल्प, केंद्रीय जल संसाधन नदी विकास और गंगा कायाकल्प मंत्रालय की एक मंथली मैगजीन है, मासिक पत्रिका है जल चर्चा। ठीक है, तो ये ध्यान रखना, जल चर्चा कोई डिस्कशन नहीं है, एक मासिक मैगजीन है कि इसकी जो हमारा वाटर मिनिस्ट्री है उसकी मासिक मैगजीन है और ये वाटर मिनिस्ट्री की तीसरी मैगजीन है। पहली मैं पहली मैगजीन है वो स्वच्छ गंगा के लिए नमामि गंगे, स्वच्छ गंगा के लिए नमामि गंगे। दूसरी मैगजीन जो निकालता है वो केंद्रीय जल आयोग निकालता है जल संस्कार। तो जल संस्कार, नमामि गंगे और जल चर्चा, ये तीन मैगजीन है किसकी? हमारे वाटर मिनिस्ट्री की। जल केंद्रीय जल आयोग की कौन सी? जल संस्कार। राष्ट्रीय गंगा मिशन के लिए जो है, नेशनल गंगा मिशन के लिए कौन सी है? नमामि गंगे और ये जल चर्चा। इसके बारे इसके अंदर ये बताया गया है कि भाई इसको नदी और बांधों के संरक्षण के बारे में इसके अंदर बात की जाएगी, ठीक है। इसके अलावा जल चेतना पैदा करने के लिए इसका उपयोग किया जाएगा। तो ये जल चर्चा अपने को ध्यान में रखनी है।
इसके अलावा ई जेल, ई जेल क्या है? ई जेल एक नेटवर्क है जो हमारा नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर है, ठीक है, राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र के द्वारा ये विकसित किया गया है और गृह मंत्रालय ने इसके लिए फाइनेंशियल सपोर्ट दिया है। इसके अंदर पूरे डाटा रहेंगे कि जेलों के अंदर कितने कैदी बंद हैं, उनके मिलने वाले कब जा सकते हैं, उनको अपॉइंटमेंट, वो सारी चीज़ें ऑनलाइन इसके द्वारा हो जाएंगी, तो काफ़ी इसके अंदर सुधार होगा। इसके अलावा इस जो ई जेल पोर्टल है, इसके माध्यम से जेल के अंदर जो कैदी हैं वो जो सामान बनाते हैं, उनका जो कैदियों का जो सामान है उसको भी ये लिंक सुविधा प्रोवाइड कराता है कारोबार पोर्टल के द्वारा, उनको भी ये लिंक प्रोवाइड कराता है ई जेल। तो ये कारोबार कारोबार पोर्टल और ई जेल के बारे में अपने की बात ध्यान में रखना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा एक राष्ट्रीय जेल सूचना पोर्टल भी है जो देश के विभिन्न जेलों का सांख्यिक डेटाबेस दिखाता है, ठीक है। ये राष्ट्रीय डेटा डेटा एन स्टैटिस्टिक्स बताता है कि भाई क्या क्या कितने कैदी हैं, कौन से जेल में कितने हैं। इसके अंदर मणिपुर, नागालैंड, सिक्किम ये तीन स्टेट और एक लक्षद्वीप के अंदर शासित प्रदेश को छोड़ करके बाकी सभी स्टेट में इसको इम्प्लीमेंट कर दिया गया है। अगली न्यूज़ है कि जीएसटी काउंसिल की आज 10 जनवरी को बैठक हुई नई दिल्ली में और उसने कुछ इम्पोर्टेंट डिसीजंस लिए। तो वो इम्पोर्टेंट डिसीजन हमारे कोर्ट करने काम आ सकते हैं। पहला जो डिसीजन लिया है वो क्या है कि जो जीएसटी का दायरा है उसको बढ़ा दिया गया। अब 20 लाख टर्नओवर के बजाय 40 लाख जो टर्नओवर वाले व्यापारी है वो जीएसटी के दायरे में आएंगे। 20 लाख के टर्नओवर वाले पहले जीएसटी के दायरे में आते थे, अब कितने 40 लाख टर्नओवर वाले टर्नओवर वाले व्यापारी आएंगे। इसके अलावा जो छोटे राज्यों के लिए जो 10 लाख की लिमिट थी उसको बढ़ा करके 20 लाख कर दी। छोटे राज्यों के अंदर 10 लाख लिमिट थी उसको बढ़ा करके 20 लाख और 20 लाख जहाँ थी उसको 40 लाख कर दिया। तो एक तो लिमिट इन्होंने बढ़ा दी। दूसरा इसके अंदर जो जीएसटी काउंसिल के द्वारा जो कंपनसेशन स्कीम थी, जीएसटी काउंसिल ने जो कंपनसेशन स्कीम थी उसको भी आ, उसका भी जो टर्नओवर था कंपनसेशन स्कीम के तहत कि उनको बार बार रिटर्न भरना पड़ता था, तो उस टर्नओवर को भी इन्होंने एक करोड़ से बदल करके कितना कर दिया, डेढ़ करोड़ रुपए कर दिया, ठीक है। तो अब जो टर्नओवर भरने की है वो लिमिट है कंपनसेशन स्कीम के तहत बार बार रिटर्न भरने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो जो लिमिट है डेढ़ करोड़ कर दी गई। इसके अलावा एमएसएमई जो micro small and medium enterprises है, लघु एवं सूक्ष्म उद्योग, उनके लिए भी साल में एक बार ही रिटर्न भरने, रिटर्न फाइल करने की इन्होंने छूट दे दी है। तो ये भी एक अच्छी शुरुआत मानी जा सकती है सूक्ष्म एवं लघु लघु उद्योगों के प्रमोशन के लिए। हालांकि उनको टैक्स तो तिमाही रूप से भरना पड़ेगा, लेकिन रिटर्न यानी कि डिटेल है वो साल में एक बार भरनी पड़ेगी। तो ये कुछ कंपनसेशन इसके तहत दिए गए हैं। इसके अलावा 26 वस्तुओं के टैक्स स्लैब में भी परिवर्तन किया गया है। इसके अलावा जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है उसकी एक रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट के अंदर बताया गया है कि 2030 तक भारत विश्व का तीसरा सबसे बड़ा कंज्यूमर मार्केट होगा, उपभोक्ता मार्केट होगा अमेरिका और चीन के बाद में। इस रिपोर्ट को नाम दिया गया फ्यूचर ऑफ Consumption in fast growth consumer market, future of consumption in fast growth consumption market, ये रिपोर्ट का नाम दिया गया वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने। और इसमें बताया गया कि 2030 तक भारत विश्व का तीसरा सबसे बड़ा कंज्यूमर मार्केट होगा। तो ये कहीं ना कहीं कोट करने के लिए हमारे काम आ सकता है। इसके अलावा वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बारे में जाने तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम स्विट्जरलैंड में स्थित एक गैर लाभकारी संस्था है। इसका मुख्यालय जिनेवा में है और इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? विश्व के व्यवसाय, राजनीति और शैक्षिक और अन्य क्षेत्रों में, व्यवसाय, राजनीति और शैक्षिक और अन्य क्षेत्रों के अंदर जो अग्रणी लोग हैं उन सबको एक साथ ला करके एक प्लेटफॉर्म पर, पर ला करके वैश्विक क्षेत्रीय और औद्योगिक दिशा तय करना, वैश्विक क्षेत्रीय और औद्योगिक दिशा तय करना, ये इसका मेन मोटो है किसका? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का। और इसका अभी दावोस के अंदर शीतकालीन सत्र होता है तो वहाँ पर कुछ रिपोर्ट जारी की जाएंगी, तो वो भी अपन धीरे धीरे इसको कंटिन्यू करते जाएंगे तो ये अपने मेमोराइज हो जाएगा। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम एक गैर लाभकारी संस्था है जो कि विश्व व्यवसाय, राजनीति और शिक्षा के जो अग्रणी लोग हैं उनको एक प्लेटफॉर्म पर ला करके विश्व क्षेत्रीय और औद्योगिक दिशा को तय करना इसका मेन मोटो है। तो that is our today's lecture series. Hope so you like it and share it. पहला जो क्वेश्चन है आज के सवाल के सेक्शन के अंदर, जो पहला क्वेश्चन है वो ये है कि जो जल संसाधन मंत्रालय है, जल संसाधन मंत्रालय उसके द्वारा हाल ही में तीसरी पत्रिका, मासिक पत्रिका जारी की गई, तो उस मासिक पत्रिका का नाम क्या है? जल संसाधन मंत्रालय द्वारा तीसरी मासिक पत्रिका जारी की गई, उस मासिक पत्रिका का नाम क्या है? पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन जो है वो ये कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की रिसेंटली रिपोर्ट के अनुसार, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की रिसेंटली रिपोर्ट के अनुसार विश्व का तीसरा सबसे बड़ा 2030 में विश्व का तीसरे सबसे बड़ा उपभोक्ता या कंज्यूमर मार्केट कौन सा देश होगा? विश्व का तीसरा सबसे बड़ा उपभोक्ता कंज्यूमर मार्केट कौन सा होगा? तीसरा जो क्वेश्चन है, खेलो इंडिया प्रोग्राम, खेलो इंडिया youth programme के दूसरा संस्करण का आयोजन कहाँ पर हो रहा है और इस प्रोग्राम की थीम क्या है? खेलो इंडिया प्रोग्राम के दूसरा संस्करण का आयोजन कहाँ पर हो रहा है और इसकी थीम क्या है? और चौथा क्वेश्चन, प्रवासी भारतीय दिवस जो 21 से 23 जनवरी के बीच में आयोजित किया जाएगा उसका आयोजन कहाँ पर होगा और इसकी थीम क्या है? प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन की थीम क्या है और इसका आयोजन कहाँ पर होगा? आप सब जल्दी से जल्दी इसके रिप्लाई करें। Thank you, thank you so.